हेलो फ्रेंड, नमस्कार, जय जगन्नाथ। मैं Sitisa आप सबको स्वागत करती हूँ हमारे इस चैनल में। मैं आज आप सबके लिए लेके आई हूँ Chole Bhature. Chole Bhature किसको पसंद ना आए? Chole Bhature तो आप बहुत बार बाहर खाए होंगे, कभी घर पे बना के खाएं। चलिए देखते हैं, मैं आपको बहुत ही ईजी तरीके से आपको बनाना सिखाऊंगी Chole Bhature.
देखिए फ्रेंड्स, अभी हम दो बड़े कप छोले को ओवरनाइट भिगो के ले लिया। एक इंच अदरक का टुकड़ा, छः सात कलियाँ हम लहसुन और चार बड़े प्याज को पीस के ले लिया। यहाँ चार बड़े टमाटर को हम के हमने पीस के ले लिया। छोले में हमको हमेशा प्यूरी ही चाहिए टमाटर का। यहाँ लिया है वन टेबलस्पून हल्दी का पाउडर, यहाँ जीरा one tablespoon, one tablespoon हम काश्मीरी रेड चिली पाउडर, स्वाद के अकॉर्डिंगली हमने लिया नमक और पनीर। पनीर ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम एक प्रेशर कुकर बिठाए हैं। इसमें अभी हम दो बड़े चम्मच हम सरसों का तेल दे रहे हैं। अभी इसमें हम थोड़ा सा जीरा दे रहे हैं। देखिए फ्रेंड, अभी हम उसमें लाल मिर्च का पाउडर दे रहे हैं। हमेशा लाल मिर्च का पाउडर देने के टाइम आप गैस का फ्लेम लो रखिए, क्योंकि मसाला जल ना जाए। अभी देखिए फ्रेंड्स, हम हल्दी का पाउडर भी ऐड कर रहे हैं। ये सब ऐड करके थोड़ा सा हम सौटे कर रहे हैं। सौटे करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, हम मसाला जो पीस के रखे थे अदरक, लहसुन और प्याज का, उसको भी अभी ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम ऐड करके अच्छे तरह से उसको मिला रहे हैं। अभी हम मसाला को अच्छी तरह से भूनेंगे जिससे कि उसका कच्चा स्मेल चला जाए। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम ढक्कन बंद करके अभी हम कच्चा स्मेल जाने तक भूनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम दो बड़े कप ले लिए मैदा, उसमें वन टेबलस्पून हम अभी ले रहे हैं सर, तेल। अब देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा हम स्वाद के अकॉर्डिंगली नमक ले रहे हैं और वन कटोरी हम दही ले रहे हैं। इसको अच्छे से हम गूंथ लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हम अभी पानी थोड़ा-थोड़ा ऐड करके अच्छे से गूंथ लेंगे इसको अभी।
देखिए फ्रेंड्स, अभी हम गूंद के रेडी कर दिए हैं। आपका डो हमेशा ऐसे ही बनना चाहिए। अभी देखिए फ्रेंड्स, इसको ढक के हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला भी रेडी हो रहा है। अभी इसमें अभी हम छोले ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, छोले ऐड करके हम थोड़ा सा सौटे कर रहे हैं। अभी हम टमाटर का प्यूरी ऐड करेंगे। हमेशा छोले बनाने के टाइम आप टमाटर को पीस के ही लीजिए, इसका टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम टमाटर का प्यूरी ऐड करके उसको थोड़ा सा अच्छे से सौटे कर रहे हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, हम स्वाद के अकॉर्डिंगली नमक ऐड कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम ढक देंगे इसको। ढक ढक के हम इसका जैसे कि टमाटर बिल्कुल सूख जाए और मसाला अच्छे से भून जाए तब तक हम उसको सौटे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हम बीच बीच में निकाल निकाल के इसको थोड़ा सा मिला के फिर से ढक्कन बंद कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा टमाटर सूख गया है। अभी इसमें हम भी हम पनीर ऐड करेंगे। पनीर ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो ऐड कीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी पनीर हम मिला दे के अभी हम इसको सौटे कर रहे हैं। अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी हम पानी ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम पानी दो बड़े कप ऐड करके अभी हम थोड़ा सा मिला के अभी हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी हमने एक कढ़ाई बिठाया है, जिसमें अभी हम एक बड़े कप हम तेल ले लेंगे। इसको अभी हाई फ्लेम में गर्म होने देंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स, हम छोटा छोटा पेड़ा बना के हम रख रहे हैं। अभी हम इसको बेल के हम भटूरे बनाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, अभी हम थोड़ा सा चेक कर रहे हैं, छोटा सा एक डाल के तेल गरम हुआ या ना हुआ। हमेशा भटूरे बनाने के टाइम आपको ज़्यादा गरम वाला तेल ही चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, अभी हमने भटूरे डाल दिया है। अभी इसको हम अच्छे से हम छानेंगे। भटूरे बनाने के टाइम हमेशा आप गैस का फ्लेम हाई ही रखिए, क्योंकि भटूरे अच्छे से फूलेगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अभी निकल गया एक भटूरा। अभी देखिए फ्रेंड्स, हम बेल के और एक भटूरा भी रेडी करके डाल रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी भटूरे बनाने के टाइम हमेशा ऐसे ही प्रेस करना चाहिए भटूरे को तेल में कि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और फूले। देखिए फ्रेंड्स, हमारा भटूरा बन के रेडी हो गया। अभी देखिए फ्रेंड्स, हमारा छोले भी बन के रेडी हो रहा है। उसमें थोड़ा सा हम कस्तूरी मेथी डाल देंगे। हमेशा छोले बनाने के टाइम उसको लो मीडियम में रख के आपको चार सीटी आने तक पकाना है। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा कितना अच्छा छोले बन के रेडी हो गया। चलिए फ्रेंड, हम आपको सर्व करके दिखाते हैं छोले कैसे दिखता है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा छोले और भटूरे बन के रेडी हो गया। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you so much.